दोस्तों, Lawrence Bishnoi ने जिस तरीके से धीरे धीरे अपने कद को बढ़ाया है, जिस तरीके से ये खुले आम चुनौती देता है और अपनी घटनाओं को अंजाम देता है, ऐसा लग रहा है कि जो पुलिस सिस्टम है वो कहीं ना कहीं इसके सामने वो हारता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि वो कुछ कर नहीं पाता है। रिसेंटली ही जैसे बाबा सिद्दीकी की हत्या की गई और उसकी ज़िम्मेदारी Lawrence Bishnoi ने ली। इससे पहले आप लोगों को पता होगा सुखदेव सिंह गोगामेडी की हत्या, जो कि करनी सेना का अध्यक्ष था, उसकी भी 2023 के अंदर हत्या कर दी गई थी और उसकी भी ज़िम्मेदारी Lawrence Bishnoi ने ही ली थी। तो ये बेसिकली अपने कद को धीरे धीरे बढ़ाता हुआ चला जा रहा है। रिसेंटली इसके लिए एक प्राइज मनी जो है वो अनाउंस की गई है और वो अनाउंस किसने की है? रकम बड़ी ज़बरदस्त है, एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हज़ार एक सौ ग्यारह रुपए अनाउंस किए गए हैं करनी सेना के द्वारा, करनी सेना के अध्यक्ष के द्वारा। ये करनी सेना का अध्यक्ष आखिरकार ये अनाउंस क्यों कर रहा है? क्या वाकई में इसके लिंक जुड़े हुए हैं Lawrence Bishnoi के साथ में? सलमान खान को धमकी मिल रही है। विश्नोई जो समाज है वो सलमान खान से नाराज़ है। वो क्यों नाराज़ है? जैसे विश्नोई है, विश्नोई जो समाज है, विश्नोई का मीन्स होता है 20 और 9, 20 और 9 29 होते हैं। तो विश्नोई मतलब 20 और 9 उनके नियम होते हैं, जीवन जीने के नियम होते हैं, सिद्धांत होते हैं। जोधपुर के अंदर जब ब्लैक डियर की, काले हिरण की चीतल जो होता है, उसकी हत्या कर दी गई थी सलमान खान के द्वारा, उसको गोली मारी गई थी। उसके बाद में विश्नोई समाज जो कि वन प्रेमी है वो खासा नाराज़ हुआ था और इल्ज़ाम आया था सलमान खान के ऊपर। जोधपुर कोर्ट के अंदर, राजस्थान के जोधपुर कोर्ट में सलमान खान की पेशी चलती है। इससे विश्नोई समाज का, कासा खासा जो है नाराज़ हुआ। Lawrence Bishnoi ने कहा कि सलमान खान को विश्नोई समाज से माफ़ी मांगनी चाहिए इस चीज़ को लेकर। सलमान खान ने अभी तक भी माफ़ी नहीं मांगी और कई बार अटेम्प्ट हुए हैं सलमान खान को मारने के। Lawrence Bishnoi ने सलमान खान को मारने की धमकी दे डाली, लेकिन अब Lawrence Bishnoi को ही मारने के लिए, एनकाउंटर करने के लिए अब जो पुलिस वाले हैं, है ना, पुलिस ऑफिसर जो कि Lawrence Bishnoi को मारेंगे, उनको ये प्राइज मनी दी जाएगी। जो अनाउंस करने वाला व्यक्ति है वो पुलिस वालों के लिए कह रहा है, क्योंकि पुलिस वालों को कहीं ना कहीं ट्रैप में फंसाने की कोशिश की जा रही है कि पुलिस वाला कोई ना कोई लालच में आए और ये Lawrence Bishnoi को मार दे। ठीक है, चलिए आप लोग हमारे 100 डेज के चैलेंज के साथ में जरूर जुड़िएगा। ये 100 डेज का चैलेंज लाइफ चेंजिंग कोर्स है, बड़ी मेहनत की जा रही है। डेली 9 पीएम पर लाइव क्लास होती है। सोचकर देखिए कि 100 दिनों तक अगर हम लोग रूल्स को फॉलो करेंगे, नो पोर्नोग्राफी, नो फैप, तो अगर हम लोग ये चीज फॉलो करेंगे तो हम लोग वाकई में कंसंट्रेशन और फोकस के साथ में जी पाएँगे और तब हम लोग सफल हो पाएँगे। अब्दुल कलाम ने कुछ लाइनें बड़ी बेहतरीन कही थी कि हम लोग अपने फ्यूचर को तो बदल नहीं सकते हैं, लेकिन अपनी हैबिट्स को बदल सकते हैं, और अगर हैबिट्स को बदल लिया तो फ्यूचर अपने आप बदल जाएगा। डेली 9 पीएम पर हमारे इस चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिए और 100 दिनों तक अगर आप ये सोचते हैं कि यार मैं बिना पोर्नोग्राफी देखे रह सकता हूं, तो इस चैलेंज को ज्वाइन कर लीजिए आप। चैलेंज कूपन कोड आप लोग जरूर यूज कीजिएगा और डेली 9 पीएम पर हमारे सेशन के साथ में जुड़िए।
ये जो व्यक्ति आप लोग देख रहे हैं, इसका नाम है राजशेखर क्षत्रिय, जो करनी सेना है उसका नेशनल प्रेसिडेंट है राज शेखावत, ठीक है, राजशेखर नहीं, राज शेखावत। और उसी के ऊपर ये इनाम जो है वो अनाउंस किया गया है कि, और एक वीडियो इस व्यक्ति ने बनाया और वीडियो बनाकर ये कहा कि Lawrence Bishnoi ने, अगर कोई भी व्यक्ति Lawrence Bishnoi को मारेगा तो हम उसको ये प्राइज मनी देंगे। लेकिन ऐसा क्यों कह रहा है ये व्यक्ति और इसके पीछे रीजन क्या है वो हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। ये व्यक्ति जो है वो है सुखदेव सिंह गोगामेड़ी। 2023 के अंदर इस व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी। आप लोग देख रहे हैं कि एक बंदूक ताने व्यक्ति यहां पर खड़ा है और सुखदेव सिंह गोगामेड़ी के ऊपर ये पिस्टल जो है यानी कि गोली जो है चलाई गई थी। ये व्यक्ति शादी का कार्ड देने के लिए आया था, इस बहाने से आया था और जैसी मुलाकात होती है शादी का कार्ड देने के बहाने, और फिर वहां पर ये इसके ऊपर हमला होता है। इसकी जिम्मेदारी Lawrence Bishnoi ने ली थी। और फिर अब इसको वापस से टारगेट करने के लिए कि Lawrence Bishnoi को जो मारे, मारेगा तो उसको जो करनी सेना है वो एक करोड़ रुपए का इनाम देगी, ऐसा। लेकिन ये इनाम की बात आई कहां से, क्यों की जा रही इनाम की घोषणा, और वो भी खास तौर पर पुलिस वालों को कि अगर जो भी इसका एनकाउंटर करेगा उसको हम लोग एक करोड़ रुपए देंगे, मतलब एनकाउंटर करने के लिए उकसाया जा रहा है। अब ये जो व्यक्ति है राजशेखर, जिसकी अभी हम लोग बात कर रहे थे, ये व्यक्ति है कौन आखिरकार जो कि ये इनाम की घोषणा कर रहा है? ये व्यक्ति, इस व्यक्ति ने सबसे पहले बीजेपी को ज्वाइन किया था और बीजेपी से इलेक्शन लड़ा था। बीजेपी को ज्वाइन करने के बाद इसके ऊपर एक टिप्पणी की गई, मतलब राजपूत जो समाज है उसके ऊपर एक टिप्पणी की गई। ये कहा गया था कि जो भारत के शासक थे उन्होंने ब्रिटिशर्स के सामने घुटने टेक दिए थे, उनसे समझौता कर लिया था, उनके साथ में बैठ के खाना खाया करते थे वो। इस बात से नाराज हुए थे। लेकिन ये बात कही किसने? ये बात कही इस व्यक्ति ने। इस व्यक्ति ने ये बात कही। जब इलेक्शन कैंपेन थे तो ये व्यक्ति जो है, इस व्यक्ति का नाम है पुरुषोत्तम रूपाला, यूनियन मिनिस्टर हैं अभी बीजेपी से। तो इन्होंने ये बात कही और जैसे ये बात राज शेखावत ने सुनी तो इन्होंने बीजेपी को छोड़ दिया और छोड़ने के बाद फिर निर्दलीय चुनाव लड़ा। कहां से? राजस्थान की झुंझुनू सीट से। लेकिन वहां पर जबरदस्त हार का सामना करना पड़ा, हार गए वहां से। झुंझुनू की लोकसभा सीट से निर्दलीय इलेक्शन लड़े 2024 के अंदर। कुल वोट जो है वो सात हजार छह सौ नब्बे ही वोट इनको मिले, जबकि जो फर्स्ट पोजीशन पर था उसको लगभग पांच लाख पैंतालीस हजार चार सौ अठहत्तर इतने वोट हासिल हुए थे। और जो सेकंड नंबर पर थे, दूसरे नंबर पर वो बीजेपी के शुभकरण चौधरी थे और तीस, तीसरे नंबर पर राज शेखावत का नंबर आता है, जो कि करनी सेना के, क्षत्रिय करनी सेना के अध्यक्ष हैं। ठीक है, ये बात आपको समझ में आ गई। अब जैसे ही सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की हत्या की जाती है उसके बाद में, उसके बाद में अब ये प्राइस अनाउंस हुआ है, है ना। Why does करनी सेना, जो कि Lawrence Bishnoi को मारना क्यों चाहती है, उसका कारण मैंने बताया, क्योंकि एक्चुअली में इसका मेन रीजन मैं आप लोगों को बताऊं क्या है मेन रीजन।
Lawrence Bishnoi, आनंद पाल गैंग, ये सब जो है वो राजस्थान के अंदर बहुत एक्टिव गैंग हुआ करती हैं। अगर मान लीजिए कि आनंद पाल ने किसी व्यक्ति से रंगदारी लेने के लिए कहा है कि इस व्यक्ति से रंगदारी ली जाए, लेकिन सुखदेव सिंह गोगामेड़ी ये कह, कह देता है उस व्यक्ति को जाकर कि आनंद पाल को रंगदारी देने की ज़रूरत नहीं है, तो वो व्यक्ति आनंद पाल को रंगदारी नहीं देगा या Lawrence Bishnoi को रंगदारी नहीं देगा, और इसके इसके बाद में क्या होगा कि जब वो रंगदारी नहीं देगा तो वो व्यक्ति जो है उस व्यक्ति को मरवा देगा। ठीक है? तो जब सुखदेव सिंह गोगामेड़ी ने यह कह दिया कि भाई ठीक है, ये रंगदारी देने की ज़रूरत नहीं है, तो इससे Lawrence Bishnoi काफ़ी नाराज़ हुआ और नाराज़ होने के बाद फिर सुखदेव सिंह गोगामेड़ी के ऊपर यह हमला हुआ, उसमें उसकी मौत हो गई थी। तो Lawrence Bishnoi को इसीलिए जो है वो करनी सेना मारना चाहती है। अब एक्चुअली में क्या हुआ, ये Lawrence Bishnoi के लिए एक अकेला केस नहीं है। Lawrence Bishnoi ने सलमान खान के ऊपर जो है वो आ, मारने की धमकी दे रखी है। उसके बाद में बाबा सिद्दीकी, तो बाबा सिद्दीकी जो है उसको भी अभी मारने की, यानी कि अभी रिसेंटली बाबा सिद्दीकी के ऊपर हमला हुआ ही है, मार दिया गया है, आप लोगों को पता है, है ना? ठीक है, तो ये सब जो है वो Lawrence Bishnoi जेल में बैठा हुआ कर रहा है। और जेल में कहां पर है? साबरमती जेल के अंदर। Lawrence Bishnoi कहां पर है? वो साबरमती जेल के अंदर, गुजरात की साबरमती जेल में है, और वहीं पर अंदर ही बैठा हुआ क्या करता है, ये सब कुछ कर रहा है वो। तो ये कहता है कि बाबा सिद्दीकी और सलमान खान के बीच में रिलेशंस थे और ये बाबा सिद्दीकी अंडरवर्ल्ड के साथ में कनेक्टेड था, ऐसा ये कहता था। और रिसेंटली क्या हुआ है कि ये सब कुछ आपके सामने देखने को मिला है कि कैसे बाबा सिद्दीकी जो है उसकी हत्या कर दी गई। ठीक है, तो ये बेसिकली Lawrence Bishnoi के ऊपर एक एनकाउंटर के लिए, पुलिस वालों को उकसाने के लिए ही करनी सेना के द्वारा ये क्या किया गया है, एक अटेम्प्ट जो है वो किया गया है। देखिए वाकई में क्या है, भारत के अंदर, भारत के अंदर अगर शांति बनाए रखना है, अगर हमको डेवलपमेंट करना है, तो इन सब चीजों से बाहर निकलना पड़ेगा। हमको ध्यान देना पड़ेगा अपनी ग्रोथ रेट के ऊपर। वाकई में ये सब चीजें साइडलाइन हो जाती हैं। आप मुझे बताइए कि अगर ये जो प्राइज मनी है, क्या कभी ये हुआ है कि हम लोग एक करोड़ ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह गरीबों के अंदर बांटेंगे? अगर आप मेरी बात का समर्थन करते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। क्या ये प्राइज मनी अगर गरीबों के लिए होती, गरीबों के लिए होती तो बहुत फायदा उनको मिलता है ना, लेकिन ऐसा नहीं, एनकाउंटर करने के लिए। तो देखिए समाज जो है वो किस तरफ जा रहा है, सोसाइटी किस तरफ जा रही है, ये साफ तौर पर आप लोगों को जाहिर हो रहा है। आप लोग हमारे 100 डेज के चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। पोर्नोग्राफी से बाहर निकलिए, इसने आपके सबकॉन्शियस माइंड को तबाह कर दिया है, तहस नहस कर दिया है। मैं चाहता हूं कि आप कंसंट्रेट और फोकस रहते हुए अपने लक्ष्य का पीछा करें।
और चैलेंज कूपन कोड यूज़ कीजिए और अगर वाकई में 100 दिन का चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं तो डेली 9 पीएम पर हमारी लाइव क्लास के अंदर ऐड हो जाइए। 100 दिनों तक आपको वो चैलेंज जो है वो कंप्लीट करना पड़ेगा, ठीक है? इसके साथ में अगर आप लोग चाहें, बोला सर 100 दिन नहीं 175 डेज़ का हार्ड चैलेंज लेंगे 100 दिन आप करवाइए और 75 डेज़ हम लोग करेंगे। तो 175 डेज़ का हार्ड चैलेंज ले सकते हैं। जीकेजीएस का एक बैच है, इसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साइंस आप लोग ज़रूर पढ़िए। हिस्ट्री की शुरुआत हमने कर दी है, तो आप इस बैच को ज़रूर ज्वाइन कीजिए। डेली लाइव क्लासेस होती हैं और हर डायमेंशन में हम लोग इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। आपके वन डे एग्ज़ाम के लिए बहुत काम काम में ये क्वेश्चंस आने वाले हैं। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।